नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel legal adviser AM में, जहां हम सभी लोग लॉज और बाईलॉज पर चर्चा करते हैं। आपसे निवेदन है कि चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब अवश्य करें, कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें।
Bharatiya Nyaya Sanhita 2023 के इस वीडियो लेक्चर सीरीज में आज हम लोग धारा बयासी और धारा तिरासी का अध्ययन करेंगे। अभी तक हम लोगों ने ऑफेंस रिलेटेड टू मैरिज में सेक्शन 79, सेक्शन 80 और सेक्शन 81 तक का अध्ययन कर लिया है, जो कि बाइगेमी और डॉरी डेथ से संबंधित प्रावधान करता है। आज हम लोग सेक्शन 82 और 83 के विषय में अध्ययन करेंगे और देखेंगे कि इसमें क्या प्रावधान किए गए हैं। सेक्शन 82 यह कहता है कि whoever dishonestly और विथ fraudulent intention, जो कोई भी कपटपूर्वक या fraud intention के साथ goes through the ceremony of being married, विवाह की जो सेरेमनी होती है उसमें भाग लेता है, जबकि knowing that he is not thereby lawfully married, जबकि वह यह जानता है कि वह उससे विवाहित नहीं है, shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to seven years। तो उसे दोनों में से किसी भी प्रकार के कारावास जो जिसकी अवधि सात वर्ष तक बढ़ाई जा सकती है और साथ में fine से दंडित किया जाएगा, ऐसा धारा बयासी कहती है। तो इसमें जो सेक्शन बयासी का जो प्रावधान है वो यह कहता है कि अगर कोई व्यक्ति कपटपूर्ण तरीके से किसी का पति या पत्नी बन करके कोई लीगल कार्य जो है वो परफॉर्म करता है, कोई लीगल एक्ट परफॉर्म करता है जो डिसऑनेस्ट intention के साथ या fraudulent intention के साथ, यानी कि उस महिला या पुरुष को धोखा देने की नीयत से, उसको नुकसान पहुंचाने की नीयत से अगर वह ऐसा परफॉर्म करता है कि वह उसका पति अथवा पत्नी है जबकि वह उससे विवाहित नहीं है, तो वह धारा बयासी के अंतर्गत अधिकतम सात वर्ष के किसी भी प्रकार के कारावास से दंडित किया जाएगा और उसके ऊपर जुर्माना भी लगाया जाएगा। धारा चौ तिरासी यह कहती है कि whoever take or entices away any woman who is and whom he knows or has reason to believe to be the wife of any other man with intent that she may have illicit intercourse with any person or conceals or detains with that intent any such woman। उन्होंने कहा जो कोई भी किसी महिला को यह जानते हुए कि वह किसी और की पत्नी है, इस उद्देश्य के साथ उसका बंधक बनाता है, उसका व्यपहरण करता है कि वह किसी उसके साथ या किसी अन्य पुरुष के साथ सेक्सुअल intercourse में सहभाग करे, Shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to two years or with fine or with both. तो उसे दोनों में से किसी भी प्रकार के कारावास जो कि अधिकतम दो वर्ष तक हो सकता है, अथवा fine अथवा दोनों से दंडित किया जाएगा। यहाँ पर देखिए कि सज़ा के साथ fine नहीं है, वो कोर्ट के डिस्क्रिप्शन पर है कि कोर्ट अगर चाहे तो दोनों एक साथ इम्पोज कर सकती है, केवल एक इम्पोज कर सकती है, चाहे सज़ा या fine, वो कोर्ट के ऊपर निर्भर करता है। यह धारा तिरासी का प्रावधान है। कहने का मतलब यह है कि कोई कोई भी व्यक्ति किसी भी महिला को जिसको वह जानता है कि वह किसी और की पत्नी है, किसी और से विवाहित है, उससे सेक्सुअल intercourse करने के लिए उस पुरुष के प्रोमाइसिस से दूर ले जाता है, उसकी पहुंच से दूर ले जाता है, तो यह माना जाएगा कि उसने धारा तिरासी के अंतर्गत अपराध किया है और उसे उस अपराध के लिए अधिकतम दो वर्ष तक की सज़ा और fine से दंडित होना पड़ेगा। ऐसा धारा तिरासी का प्रावधान है। तो आज हम लोगों ने धारा बयासी और धारा तिरासी के अंतर्गत जो प्रावधान थे, फ्रॉडुलेंट और डिसऑनेस्ट intention के साथ मैरिज सेरेमनी को परफॉर्म करके आ, उस महिला के मतलब उसके पक्षकार के एवज में कोई लॉफुल एक्ट करना, उसको धोखा देना, और दूसरा ये है कि किसी आ, महिला को जिसे वह जानता है कि किसी दूसरे की पत्नी है, उसकी पहुंच से दूर ले जा करके किसी इलीगल एक्टिविटीज़ में या सेक्सुअल intercourse में उसको उसका सहभाग कराने के लिए करना ऐसा कार्य, इसके लिए इन दोनों चीज़ों के लिए सज़ा का प्रावधान धारा बयासी और तिरासी के अंदर किया गया है, जो आपको निश्चित तौर से समझ में आया होगा। जहां आपको ना समझ में आया हो आप कमेंट करके अपने प्रश्न पूछ सकते हैं। धन्यवाद।